नमस्कार, मैं पंकज आपका स्वागत करता हूं। आइए इस वीडियो में जानते हैं कि ITR 1 आप किस प्रकार से फिल कर सकते हैं। तो ITR 1 अगर यदि आपको इनकम जो है सैलरी से या फिर अगर यदि आपको पेंशन से इनकम हो रहा है तो आप ITR 1 को फिल कर सकते हैं। तो पूरा प्रोसेस आपको बताते हैं कि आप मोबाइल से किस प्रकार से कर सकते हैं। इसमें आपको कोई भी इंटरनेट ब्राउज़र आपको ओपन कर लेना है। उसमें आपको गूगल को ओपन कर लेना है। ब्राउज़र को ओपन करने के बाद उसके बाद यहाँ पर आपको ITR filling आपको टाइप करना है। तो ITR filling जैसे ही टाइप करते हैं इसको आपको सर्च कर देना है गूगल में। इसको आप जैसे ही सर्च करते हैं तो आपको income tax dot G O V dot in website में आपको जाना है। यहाँ पर देख लीजिए income tax dot G O V dot in इस वेबसाइट में आपको जाना है, दूसरा वेबसाइट में नहीं जाना है। तो इसका लिंक हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे और स्टेप वाइज आपको जो है एक डिटेल्स भी आपको दे देंगे, तो उसमें आपको पूरा डिटेल्स मिल जाएगा। तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स का लिंक से भी आप जा सकते हैं। इस वेबसाइट को आपको ओपन कर लेना है, यहाँ पर देख सकते हैं। तो इसको जैसे ही ओपन करते हैं तो ऊपर में देखिए एक यूज़र का आपको आइकॉन मिल जाता है, गोल जैसा देखिए यूज़र का एक आइकॉन मिल जाता है। तो इस आइकॉन में आपको यहाँ पर टैप करना है। तो आइकॉन में जैसे ही टैप करते हैं तो आपको यहाँ पर दो ऑप्शन मिल जाता है, रजिस्टर और लॉगिन का। यदि आप पहली बार रजिस्टर कर, अगर यदि आप पहली बार इनकम टैक्स रिटर्न फिल कर रहे हैं तो आपको पहले यहाँ पर रजिस्टर करना होगा। रजिस्टर करने के लिए आपका यूज़र आईडी जो होता है वो पैन नंबर आपका होता है और पासवर्ड जो है आपको खुद से बनाना है। तो यहाँ पर आपको आ जाना है। यदि आप रजिस्टर किए हुए हैं, रजिस्टर किए हुए हैं तो आपको डायरेक्ट लॉगिन में आ जाना है और रजिस्टर नहीं किए हुए हैं तो आपको सारा डिटेल्स आपको फिल करके यहाँ पर रजिस्टर कर लेना है। तो यहाँ पर आपको लॉगिन में आ जाना है। यदि आप रजिस्टर किए हुए हैं तो यहाँ पर लॉगिन में आ जाना है। उसके बाद यहाँ पर आपको अपना आईडी यानी कि पैन नंबर, इसको आपका जो है यूज़र आईडी जो होता है आपका पैन नंबर ही यूज़र आईडी होता है। तो पैन नंबर को आपको यहाँ पर इंटर कर देना है। सही सही पैन नंबर को आपको यहाँ पर इंटर कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आपको कंटिन्यू में टैप कर देना है। कंटिन्यू में जैसे ही टैप करते हैं तो आपको यहाँ पर जो है इस प्रकार से आपका पैन नंबर आ जाता है। यदि आपका प्रोफाइल में फ़ोटो लगा हुआ है तो फ़ोटो भी आपको दिख जाएगा। उसके बाद यहाँ पर आपको टिक कर देना है इसमें, please confirm your secure access message. तो यहाँ पर आपको टिक कर देना है। उसके बाद जो है आप जो पासवर्ड आप क्रिएट करते हैं उस पासवर्ड को आपको यहाँ पर इंटर करना है। तो पासवर्ड आपको सही सही डालना है, रॉन्ग पासवर्ड डालने से आपको यहाँ पर लॉगिन नहीं होगा। तो पासवर्ड आपको सही सही यहाँ पर इंटर करना है। तो पासवर्ड आपका जो भी आप क्रिएट करते हैं उस पासवर्ड को आपको यहाँ पर इंटर कर देना है।
तो पासवर्ड इंटर करने के बाद आपको यहाँ पर फिर से देखिए कंटिन्यू का ऑप्शन है, तो कंटिन्यू में आपको टैप कर देना है। कंटिन्यू में जैसे ही टैप करते हैं तो इस प्रकार से इंटरफेस मिल जाता है आपको, देख सकते हैं। यहाँ पर ऊपर में देखिए थ्री लाइन मेन्यू है, तो यहाँ पर ऊपर में जो है थ्री लाइन मेन्यू है, इसको आपको टैप करना है। थ्री लाइन मेन्यू में जैसे ही टैप करते हैं देखिए इस प्रकार से इंटरफेस मिल जाता है इसमें। तो इसमें आपको जाना है ई फाइल में आपको जाना है। देखिए यहाँ पर डैशबोर्ड है, ई फाइल है। ई फाइल में जाने के बाद दो ऑप्शन आपको मिल जाता है, इनकम टैक्स रिटर्न और इनकम टैक्स फॉर्म। तो आपको इनकम टैक्स रिटर्न में जाना है। उसके बाद यहाँ पर देखिए इस प्रकार से ऑप्शन आपको मिल जाता है, file income tax return, view file return. अगर यदि आप पिछला बार फाइल किए हुए तो सब आप यहाँ पर व्यू में जाके देख सकते हैं। उसके बाद ई वेरीफाई है, व्यू फॉर्म 26 ए एस, इसमें आपका टी डी एस का डिटेल रहता है। यदि किसी प्रकार का आप कमीशन वाला वर्क किए हुए हैं या फिर अगर यदि सैलरी से आपका टी डी एस कटा हुआ है तो सारा डिटेल्स यहाँ पर आपको पहले चेक कर लेना है। यहाँ पर व्यू, तो इसको जैसे ही टैप करते हैं व्यू 26 ए एस, तो आपको एक दूसरा टैब ओपन हो जाता है, यहाँ पर देख सकते हैं। तो इसको कंटिन्यू में आपको फिर से टैप कर देना है। देखिए यहाँ पर जो है एक दूसरा टैब में जो है इसका टैक्स क्रेडिट का पूरा डिटेल्स आपको यहाँ पर दिख जाता है, देख सकते हैं। तो इसको यहाँ पर टिक कर देना है।
टिक करने के बाद आपको यहाँ पर प्रोसीड में यहाँ पर फिर से आपको टैप कर देना है। तो यहाँ पर जैसे ही टैप करते हैं तो यहाँ पर नीचे में देखिए दो जो है ब्लू कलर का लिंक मिल जाता है। तो ऊपर वाला लिंक में जाना है आपको व्यू टैक्स क्रेडिट में। तो यहाँ पर जैसे ही डाटे जाते हैं तो यहाँ पर जो है आपको करंट जो फाइनेंशियल ईयर जो है बीस इक्कीस का, यानी कि असेसमेंट ईयर, यहाँ पर असेसमेंट ईयर सेलेक्ट करना है, यानी कि इक्कीस बाईस आपको सेलेक्ट करना है। तो इक्कीस बाईस सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आपको फिर से यहाँ पर सेकंड में ऑप्शन है एच टी एम एल है, तो एच टी एम एल में आपको सेलेक्ट करना है। उसके बाद व्यू में यहाँ पर आपको टैप कर देना है, व्यू डाउनलोड। तो इसमें जैसे ही टैप करते हैं तो आपका टी डी एस का सारा डिटेल्स यहाँ पर आपको मिल जाता है। यदि सैलरीज कटा हुआ है या फिर अगर यदि आपको किसी प्रकार का कमीशन मिला है तो सारा डिटेल्स यहाँ पर शो कर जाता है। उसके बाद यहाँ नीचे से आपको यहाँ पर मैच कर लेना है। उसके बाद फिर नीचे से आपको यहाँ पर टैब जो है टैब आपको चेंज करके फिर से आपको यहाँ पहले वाला में आ जाना है। तो इसमें आने के बाद यहाँ पर देखिए फिर से आपको थ्री लाइन मेन्यू में चल जाना है। यहाँ पर देख सकते हैं थ्री लाइन मेन्यू में आपको यहाँ पर आ जाना है। फिर से थ्री लाइन मेन्यू में यहाँ पर आने के बाद देखिए यहाँ पर जो है फिर आपको इनकम टैक्स जो है रिटर्न इस ऑप्शन में आपको जाना है, यानी कि ई फाइल में पहले आपको जाना है, उसके बाद इनकम टैक्स रिटर्न में जाना है, उसके बाद फाइल इनकम टैक्स रिटर्न में आपको जाना है। यहाँ पर देख सकते हैं। तो इस ऑप्शन में आ जाने के बाद यहाँ पर आपको असेसमेंट ईयर पहले सेलेक्ट करना है, यानी कि इक्कीस बाईस आपको यहाँ पर अभी सेलेक्ट कर लेना है। इसका डेट जो है फिर बढ़ा दिया गया है। उसके बाद यहाँ पर आपको ऑनलाइन में यहाँ पर टिक कर देना है। उसके बाद फिर यहाँ पर देखिए आपको जो है कंटिन्यू जो है इसमें आपको टैप करना है। देख सकते हैं यहाँ पर नीचे में आपको आ जाना है, कंटिन्यू में आ जाना है आपको।
उसके बाद यहाँ पर स्टार्ट न्यू फिलिंग में आपको यहाँ पर टैप करना है। देख सकते हैं इसको, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन आ जाता है, इसमें आपको टैप करना है। उसके बाद यहाँ पर आप यदि जॉब करते हैं या फिर आपको पेंशन मिल रहा है तो यहाँ पर आपको इंडिविजुअल में टिक करना है और एच यू एफ है, अदर्स है, तो ये सब आपको सेलेक्ट नहीं करना है, इंडिविजुअल में ही आपको सेलेक्ट करना है। उसके बाद यहाँ पर कंटिन्यू में आपको टैप कर देना है। उसके बाद फिर यहाँ देखिए प्रोसीड है, तो प्रोसीड में आपको आ जाना है, प्रोसीड में आ जाना है। यहाँ पर फॉर्म आपको I T R one select कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर प्रोसीड में आ जाना है। उसके बाद फिर यहाँ पर देखिए प्रोसीड में करने के बाद कंटिन्यू का ऑप्शन आता है, तो कंटिन्यू आपको कर देना है। उसके बाद यहाँ पर I T R one में आपको टिक कर देना है। देख सकते हैं सारा I T R form आता है, तो आपको I T R one आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है। फिर proceed to I T R one filling में आपको फिर से टैप करना है। यहाँ जैसे ही टैप करते हैं तो देखिए मुख्य जो होता है तीन स्टेप जो है यहाँ पर आपको तीन स्टेप में आपका रिटर्न फिल होता है। देख सकते हैं वन टू थ्री। तो वन स्टेप जो होता है इसमें आपका पूरा इनकम डिटेल्स, पर्सनल डिटेल्स, ये सब आपका सारा डिटेल्स रहता है। तो यहाँ पर देखिए यहाँ जो है आप इनकम टैक्स किस लिए फिल कर रहे हैं, किस रीजन से फिल कर रहे हैं, तो यहाँ पर रीज़न आपको सेलेक्ट कर लेना है, या फिर इस सब रीज़न में आपको नहीं मिल रहा है तो यहाँ पर देखिए जो है पहला में दिया हुआ है कि यदि आप टैक्सेबल इनकम आपको हो रहा है तो आप पहला ऑप्शन में सेलेक्ट कर सकते हैं, या फिर और कोई रीज़न है तो अदर्स में आपको यहाँ पर करके कंटिन्यू में आपको यहाँ पर टैप कर देना है। अदर्स में आपको टिक करके यहाँ कंटिन्यू में आपको फिर से टैप कर देना है। तो इस प्रकार से एक पॉपअप आता है तो इसको आपको ओके कर देना है यहाँ पर। तो ओके जैसे ही ओके कर देते हैं तो देखिए ये जो है आपका तीन स्टेप में ये जो है कंप्लीट होता है। देख सकते हैं वन टू थ्री। तो वन स्टेप में आपको अपना पूरा इन्फॉर्मेशन डालना है, जो भी आपको इनकम होता है, क्या आपका बिजनेस, ये आपका क्या आप जॉब करते हैं, वो सारा डिटेल्स आपको यहाँ पर फिल करना पड़ता है। टैक्स डिटेल्स फिल करना पड़ता है, यदि किसी प्रकार का टीडीएस कटा हुआ है तो सारा डिटेल्स इसमें आपको स्टेप वन में सारा चीज़ आपको फिल करना है। तो चलिए पूरा स्टेप बाय स्टेप आपको बताते हैं किस प्रकार से इसको आप फिल कर सकते हैं। तो step one two three, three step में है, तो तीनों स्टेप का आपको पूरा डिटेल्स हम आपको बता रहे हैं अभी। इसमें जो है पर्सनल इन्फॉर्मेशन है, सबसे पहले देख सकते हैं यहाँ नीचे में आ जाना है, तो यहाँ पर्सनल इन्फॉर्मेशन में आपको टैप करना है। इसमें आपका सारा अपना डिटेल्स रहेगा, जैसे एड्रेस है, देख सकते हैं ये सारा डिटेल्स आपको यहाँ पर मिलता है। एड्रेस है, नेम है, पेन नंबर है, आपका आधार नंबर भी आपका लास्ट चार अंक शो करेगा। तो ये सारा डिटेल्स आपको यहाँ पर फिल कर लेना है। किसी प्रकार का मिसमैच है तो आपको यहाँ एडिट करके उसको यहाँ पर फिल कर देना है आपको। उसके बाद यहाँ पर नीचे में आ जाना है, आ जाना है आपको नेचर ऑफ एम्प्लॉयमेंट। तो एम्प्लॉयमेंट का जो है आपका कैटेगरी है उसको आप सेलेक्ट कर लेना है, किस टाइप का आप जॉब कर रहे हैं, सेंट्रल जॉब कर रहे हैं या फिर स्टेट गवर्नमेंट का जॉब कर रहे हैं, पब्लिक सेक्टर का अंडरटेकिंग है, जैसे सरकार का किसी प्रकार का कंपनी में आप काम करते हैं, तो आपका पब्लिक सेक्टर में आ जाएगा। उसके बाद जो है पेंशनर्स है, उसके बाद अदर्स है। अगर यदि आप प्राइवेट जॉब कर रहे हैं तो आपको अदर्स में आ जाना है। और यहाँ पर यदि अभी जो हम भर रहे हैं, यहाँ पर जो है सिलेक्ट कर ले रहे हैं पेंशनर्स का हम अभी फिल कर रहे हैं, तो यहाँ पर हम पेंशनर को सिलेक्ट कर लेंगे। और अगर यदि आप प्राइवेट जॉब कर रहे हैं तो आपको अदर्स में आ जाना है। तो जो भी आपका एम्प्लॉयमेंट का कैटेगरी है इसको यहाँ पर सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद जो है यहाँ पर फिलिंग सेंक्शन, तो यहाँ पर जो है आप अगर यदि आप पहले अभी जो है ड्यू डेट को बढ़ा दिया गया है तो आपको यह वन थर्टी नाइन वन में आपको फिल करना है। अगर यदि बाद में आप फिल करते हैं तब आपको ये वन थर्टी नाइन फोर आपको सेलेक्ट करना है। नहीं तो अभी जो है इनकम टैक्स का रिटर्न का जो फाइल का डेट बढ़ा दिया गया है तो हमको वन थर्टी नाइन वन यहाँ पर टिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर देखिए दो ऑप्शन आपको मिल जाता है यस नो का, तो यहाँ आप नो कर सकते हैं। न्यू न्यू रिजीम के साथ अगर यदि आप भरना चाहते हैं तो यस करना है, नहीं तो आपको नो कर देना है। उसके बाद यहाँ पर जिस अगर यदि आप का अगर यदि किसी प्रकार का रिफंड अगर यदि आपका बनता है तो किस अकाउंट में लेना है उसको यहाँ पर ब्लू टिक कर देना है आपको, देख सकते हैं। या फिर अगर यदि कोई दूसरा अकाउंट आपको ऐड करना है जिसमें आपको टैक्सेबल इनकम शो करना है तो यहाँ से आप ऐड अनदर में आप यहाँ पर ऐड अनदर कर सकते हैं। और अगर यदि आपका ऐड नहीं है तो यहाँ से आपको ऐड कर लेना है। उसके बाद यहाँ कन्फर्म में आपको आ जाना है। यहाँ पर देखिए नीचे में कन्फर्म है, तो अगर यदि बैंक अकाउंट ऐड करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर ऐड कर सकते हैं दूसरा बैंक अकाउंट भी। तो चलिए अब जो है इसका स्टेप वन का अभी कंप्लीट हो चुका है पर्सनल इन्फॉर्मेशन। उसके बाद आते हैं ग्रॉस टोटल इनकम में आते हैं। तो यहाँ आपको पूरा इनकम का डिटेल्स आपको यहाँ पर फिल करना है। यदि आप सैलरी आपको मिल रहा है, अगर यदि सैलरी के साथ में कुछ अदर इनकम भी हो रहा है तो सारा डिटेल्स आपको यहाँ पर फिल करना है। तो देख सकते हैं यदि कुछ एग्जाम्पशन अगर यदि आपको मिलता है तो सबको आपको यहाँ पर यस कर देना है। यदि नहीं मिलता है किसी प्रकार का एग्जाम्पशन तो आपको यहाँ पर कंटिन्यू यहाँ पर कर देना है। यहाँ पर कुछ क्वेश्चंस है, अगर यदि सबको आप स्किप करना चाहते हैं तो स्किप भी कर सकते हैं। और अगर यदि आपको लगता है इसमें कुछ मेरा जो है काम का है तो उसको आपको यस कर देना है, उसमें आपको फिल कर देना है डिटेल। नहीं तो आपको कंटिन्यू में आ जाना है, डायरेक्ट आ जाना है आपको यहाँ पर सैलरी इन्फॉर्मेशन में आ जाना है। तो सैलरी आपको कैलकुलेट कर लेना है कि आपका कितना सैलरी मिल रहा है। यदि आपको इस साल में जैसे इसमें जो आपको फिल करना है फाइनेंशियल ईयर बीस इक्कीस का आपको फिल करना है, असेसमेंट ईयर इक्कीस बाईस है, यानी कि यहाँ आपको बीस इक्कीस का यहाँ पर आपको फिल करना है। बीस इक्कीस में आपको कितना सैलरी मिला है तो टोटल सैलरी आपको जोड़ लेना है यहाँ पर कितना सैलरी आपको मिला हुआ है। तो जो भी आपको अगर यदि रेगुलर सेम सैलरी अगर यदि उस ईयर में आपको मिला हुआ है तब आपको उसमें बारह सौ गुना कर देना है। यदि किसी महीना आपको ज़्यादा मिला है या फिर बीच में आपका सैलरी बढ़ गया है या फिर घट गया है, जो भी घटा है तो आपको पूरी तरह से आपको उसको कैलकुलेट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर आपको फिल कर देना है आपका टोटल सैलरी। इसमें देख सकते हैं यहाँ पर जो है यहाँ पर टोटल सैलरी आपको यहाँ पर फिल कर देना है।
देख सकते हैं इस प्रकार से यहाँ पर पहले वाला ऑप्शन में ही आपको यहाँ पर फिल कर देना है। तो देखिए इस प्रकार से होगी। अगर यदि आपको किसी प्रकार का और अलाउंस मिला हुआ है, एग्जाम इनकम आपको हुआ है, टीए वगैरह आपको मिला हुआ है, तो टीए जो है आपका वो टैक्सेबल इनकम में नहीं आता है, तो उसको टीए को आप यहाँ पर शो कर सकते हैं। और किसी प्रकार का आपको इंटरेस्ट वगैरह मिला हुआ है तो आप यहाँ पर ऐड कर सकते हैं उसको। उसके बाद यहाँ पर आपको सेव कर देना है। तो सेव करने के बाद यहाँ पर देखिए जो है ये आपका जो है सैलरी का जो है इनकम यहाँ पर सेव हो चुका है। और अगर यदि किसी प्रकार का आप दूसरा काम भी करते हैं, कमीशन वगैरह कर सकते हैं, तो आप यहाँ पर अदर इनकम में उसको ऐड कर सकते हैं। अगर यदि किसी प्रकार का इनकम आपको नहीं हो रहा है तो आपको उसको कंफर्म आपको यहाँ पर कर देना है इसको। और अगर यदि आपका इनकम हो रहा है अदर इनकम तो उसको यहाँ पर शो कर सकते हैं, और नहीं हो रहा है तो आपको कंफर्म कर देना है। तो देखिए यहाँ जो है दो ऑप्शन में मेरा जो है ये ग्रीन टिक यहाँ पर लग चुका है, दो ऑप्शन मेरा कंप्लीट हो चुका है। अब यहाँ पर टोटल टैक्स डिडक्शन में यहाँ पर हम टैप करेंगे। तो इसमें क्या करना है आपको, एल आई सी अगर यदि आपका है तो एल आई सी या फिर और कोई लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी है, एल आई सी का है, रिलायंस का है, बिरला का है, या फिर H D F C, I C I C I, तो जिसका भी आपका पॉलिसी है, जो भी आपका प्रीमियम उस ईयर में आप पेड किए हुए हैं बीस इक्कीस में, तो सारा प्रीमियम अमाउंट को आपको यहाँ पर जोड़ लेना है। उसके बाद यहाँ पर आपको फिल कर देना है जो भी आप पे किए हुए, या फिर पेंशन स्कीम में जैसे कि एन पी एस अगर यदि आप लिए हुए हैं तो उसका भी अमाउंट आपको जोड़ के यहाँ पर आपको यहाँ पर फिल कर देना है यस करके, जो भी अमाउंट होता है उसको आपको यहाँ पर फिल कर देना है। उसके बाद यहाँ पर जो है एटी डी में आपको जो है किसी प्रकार का आप खर्च किए हुए हैं हेल्थ को हेल्थ को लेकर, तो उसका भी यहाँ पर आपको डिडक्शन मिल जाता है, तो यहाँ पर आपको यस कर देना है। और अगर यदि आप प्रीमियम पे किए हुए हैं हेल्थ इंश्योरेंस का, तो उसका भी यहाँ पर आप डिटेल्स यहाँ पर आप फिल कर सकते हैं। तो यही दो ऑप्शन इसमें आपको फिल करना है यदि लिए हुए हैं। उसके बाद ए टी जी में अगर यदि किसी प्रकार का आप दान दिए हुए हैं तो ए टी जी में आपको यहाँ पर फिल कर देना है। फिर आपको यहाँ पर कंटिन्यू में आपको टैप कर देना है। कंटिन्यू में जैसे ही टैप करते हैं तो आपको जो है डिडक्शन का पूरा रिव्यू आपको यहाँ पर मिल जाता है। तो यहाँ यदि किसी प्रकार का डिडक्शन आपका छूट गया है तो फिर आप इसमें ऐड कर सकते हैं, आपको यहाँ पर मिल जाता है ऑप्शन सारा जो है वेरीफाई योर डिडक्शन, तो यहाँ पर आप एडिट एडिट भी कर सकते हैं। और अगर यदि आपको लग रहा है कि सारा चीज़ सही है, देख लीजिए एक बार फिर से आपको यहाँ पर मिलाने का आपको ऑप्शन मिल जाता है A T D, A T C और ए टी जी में अगर यदि आप किसी प्रकार का डोनेशन दिए हुए हैं तो ए टी जी में आपको उसको शो कर देना है। कहीं पर अगर यदि दान दिए हुए हैं तो ए टी जी में आपको उसको शो कर देना है।
तो ये सारा रिव्यू कर लेना है। टोटल डिडक्शन अगर यदि आपका नहीं है, जीरो भी है तो कोई दिक्कत नहीं, यहाँ पर आपको कंटिन्यू में टैप कर देना है। कंफर्म जैसे ही होता है, देखिए ये जो है आपका कंफर्म हो गया, तीन स्टेप जो है यहाँ पर कंफर्म हो चुका है। अब चौथा में आ जाते हैं यहाँ पर टैक्स पैड, इसमें आपको टैप करना है, टैक्स पैड में टैप करना है। यहाँ पर अगर यदि आपका किसी प्रकार का जो है टीडीएस आपका कटा हुआ है, सैलरीज कटा हुआ है, या फिर आप खुद से जमा किए हुए हैं टैक्स अगर यदि बीच में किसी प्रकार का जमा किए हुए हैं तो सारा डिटेल्स यहाँ पर आपका शो हो जाता है। इसमें आप मैनुअली भी अगर यदि टैक्स पेड किए हुए हैं तो उसको यहाँ पर आपको ऐड कर देना है, बीआरसी कोड ये सब डाल के आपको यहाँ पर ऐड कर देना है। तो इसको भी आपको कंफर्म कर देना है, तभी यहाँ पर किसी प्रकार का टीडीएस नहीं कटा है और नहीं टैक्स जमा हुआ है। तब यहाँ पर आ जाना है टोटल टैक्स लाइबिलिटी। तो इसमें लाइबिलिटी में जैसे ही आते हैं तो यहीं पर आपका ये शो करता है कि आपको कितना टैक्स पेड करना है। आपका यहाँ पर कैलकुलेट हो गया टोटल अमाउंट आ जाएगा। तो यहाँ पर देखिए अभी जो अमाउंट आ रहा है एक सौ इक्यावन का यहाँ पर टैक्स बन रहा है, जो कि अभी यहाँ पर रिबेट हो चुका है। रिबेट जो है साढ़े बारह हज़ार तक का अभी जो है यहाँ रिबेट मिलता है। तो यहाँ पर देखिए ये अमाउंट जो है रिबेट हो चुका है, यानी कि यहाँ पर किसी प्रकार का टैक्स पेड नहीं करना है। अब यहाँ पर इसको भी कंफर्म कर देते हैं। तो ये जो है स्टेप वन जो है ये अभी कंप्लीट हो चुका है, देख सकते हैं इसको। स्टेप वन जो है लगभग ये सारा देखिए यहाँ पर जो है ग्रीन टिक लग चुका है। तब यहाँ पर प्रोसीड में आपको टैप कर देना है। तो ये जो है स्टेप वन का सारा डिटेल्स जो है यहाँ पर देखिए ग्रीन टिक हो गया, यानी कि कंप्लीट हो चुका है स्टेप वन। अब जो है स्टेप वन आने के बाद अब स्टेप टू में आ जाते हैं। यहाँ पर अगर यदि किसी प्रकार का टैक्स पेड करना होता है तो यहाँ पर आपका वो शो कर देता है। अगर यदि रिफंड आपका रहता है तो रिफंड भी अमाउंट भी यहाँ पर आपको यहाँ पर शो कर देगा। तो यहाँ पर देखिए जीरो है, यानी कि किसी प्रकार का ना लेना है ना देना है, यानी कि ना पेड करना है ना मेरा रिफंड बन रहा है। तो यहाँ पर आ जाना है फिर से प्रीव्यू रिटर्न में। तो यदि आपका किसी प्रकार का टैक्स बन जाता है तो पहले आपको टैक्स को पेड कर लेना है, उसका आपको डिटेल्स फिल कर देना है। तो यहाँ पर देखिए इसको टैग टिक कर देना है। यहाँ पर देख सकते हैं आपका जो है नाम अगर यदि आप खुद से फिल कर रहे हैं तो यहाँ पर आपको टिक कर देना है उसको। फिर आपको आ जाना है यहाँ पर देखिए यहाँ पर टीआरपी डिटेल्स आपको नहीं भरना है। यदि खुद से भरते हैं तो आपको ये सब टीआरपी का डिटेल्स नहीं भरना है। नीचे में आपको आ जाना है प्रोसीड टू प्रीव्यू। यहाँ पर आपको फिर से एक बार रिटर्न्स का प्रीव्यू कर लेना है, कहीं आपका मिस्टेक हुआ है क्या, कुछ आपको यदि कोई डिटेल्स आपका मिसमैच हो जाता है तो आपको यहाँ पर बढ़िया से चेक आपको कर लेना है। सारा डिटेल्स आपको एक एक डिटेल्स यहाँ पर प्रीव्यू कर लेना है, कहीं आपका मिस्टेक हो रहा है क्या, वो सारा डिटेल्स आपको यहाँ पर चेक कर लेना है। सारा अमाउंट को आपको चेक कर लेना है। अदर इनकम अगर यदि ऐड किए हुए हैं, टीडीएस डिटेल्स है, ये सारा डिटेल्स आपको यहाँ पर आपको सारा डिटेल्स यहाँ पर चेक कर लेना है। किसी प्रकार का मिस्टेक है तो आप उसको एडिट कर सकते हैं, यहाँ से आप एडिट कर सकते हैं। उसके बाद प्रोसीड टू वैलिडेशन।
उसके बाद वैलिडेशन में आ जाते हैं। तो वैलिडेशन देखिए यहाँ पर सक्सेसफुल हो गया है। तो यहाँ पर किसी प्रकार का एरर नहीं है, रिटर्न में किसी प्रकार का त्रुटि नहीं है। तो ये जो है ये मेरा पूरी तरह से सक्सेसफुली वैलिडेशन हो गया। तो अब ये रेडी हो चुका है सबमिट के लिए। तब यहाँ पर प्रोसीड
प्रोसीड टू वेरिफिकेशन, तो यहाँ पर जो है कंप्लीट करने के बाद यहाँ पर टैप करना है प्रोसीड टू वेरिफिकेशन में।
टैप करना है। तो यहाँ पर देखिए कंप्लीट योर वेरिफिकेशन. तो वेरिफिकेशन में जाने के बाद यहाँ पर देखिए आपको हो जाता है तीन ऑप्शन आपको मिल जाता है, e verify now, e verify later, verify via I T R five. तो पहला ऑप्शन है जैसे आधार से आप वेरीफाई कर सकते हैं पहला ऑप्शन से। दूसरा ऑप्शन में भी आपको आधार से ही वेरीफाई करना है, आधार या फिर और तीन चार ऑप्शन आपको मिल जाता है वेरीफाई करने का। तो यहाँ 120 दिन का आपको सेकंड ऑप्शन में आपको 120 दिन का समय आपको मिल जाता है, तो उसमें भी आप बाद में वेरीफाई कर सकते हैं। और अगर यदि आप I T R five अगर यदि आप सेलेक्ट कर लेते हैं लास्ट वाला, तो इसमें क्या होता है आपको I T R का जो फॉर्म है एक्नॉलेजमेंट उसको आपको साइन करके सी पी सी में आपको भेजना पड़ता है। थर्ड ऑप्शन में आपको यदि सेलेक्ट कर लेते हैं तो आपको खुद से उसको स्पीड पोस्ट या फिर जनरल पोस्ट से आप उसको भेज सकते हैं। सी पी सी का जो एड्रेस है उसमें आपको भेजना है। तो अगर यदि आपका आधार नंबर अगर यदि आपका रजिस्टर है तो आप पहला ऑप्शन में आपको आ जाना है। यदि आपका आधार से अगर यदि आपका मोबाइल लिंक है तो आपको पहला ऑप्शन में आ जाता है, आ जाना है। यहाँ से आप इंस्टेंट वेरीफाई कर सकते हैं। आपका आधार जो लिंक है उसमें उस मोबाइल में आपको एक ओ टी पी जाएगा, उसको फिल करके आप यहाँ पर उसको वेरीफाई कर सकते हैं। यहीं से आपका जो है रिटर्न का प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगा। तो नहीं तो आपका यदि यदि आप थर्ड ऑप्शन में सेलेक्ट कर लेते हैं तो इसमें आपको खुद से भेजना पड़ता है। तो चलिए यहाँ पर अभी इंस्टेंट हम वेरीफाई करेंगे। तो यहाँ पर ऑप्शन वन में अभी हम आते हैं, उसके बाद यहाँ पर हम कंटिन्यू में टैप कर देते हैं। तो यहाँ अभी हम तुरंत इसको आधार से वेरीफाई करेंगे। तो तुरंत वेरीफाई करने के लिए ऑप्शन आपको पहला ऑप्शन ही मिल जाता है। बाकी ऑप्शन में जैसे कि आप बैंक अकाउंट से भी वेरीफाई कर सकते हैं, और जो है डिजिटल सिग्नेचर है, यूएसबी टोकन है उसका, तो यूएसबी टोकन से भी आप वेरीफाई कर सकते हैं। आपका डीमैट अकाउंट है तो डीमैट अकाउंट से भी वेरीफाई कर सकते हैं। उसके बाद जो है बैंक अकाउंट से भी आप वेरीफाई कर सकते हैं। ये सारा ऑप्शन मिल जाता है। तो इसमें अगर यदि आपका आधार आधार से अगर यदि आपका मोबाइल नंबर लिंक है तो सबसे पहला ऑप्शन में ही आपको आ जाना है। यही आपके लिए इजी प्रोसेस होगा। अगर यदि लिंक नहीं भी है तो आप उसको लिंक करवा सकते हैं और बाद में जो है वेरीफाई कर सकते हैं। तो चलिए अभी हम जो है अभी तुरंत में ही हम इंस्टेंट में वेरीफाई कर रहे हैं। तो पहला ऑप्शन में हम टिक कर दें, उसके बाद कंटिन्यू में यहाँ पर टैप कर देते हैं। तो यहाँ जो है आपका जो रजिस्टर्ड जो है आधार में रजिस्टर्ड है उस मोबाइल में एक ओटीपी जाएगा। तो यहाँ जनरेट आधार ओटीपी में आपको टैप कर देना है। तो इसमें जैसे ही टैप करते हैं तो आपका जो रजिस्टर्ड नंबर है आधार में उसमें एक ओटीपी जाएगा। तो उस ओटीपी को आपको यहाँ पर फिल कर देना है।
वो आपका यदि इसमें कभी-कभी लेट होता है तो वेट करना है थोड़ा आधार ओटीपी में। तो ओटीपी जैसे ही आता है तो उस ओटीपी को आपको ले लेना है। उसके बाद यहाँ पर आपको फिल करना है। इसको जैसे ही आप फिल करते हैं तो इसमें क्या होता है, आपका इंस्टेंट जो है ई वेरीफाई आपका हो जाता है। उसके बाद जो है ये रिटर्न फिल करने का जो प्रोसेस है वो आपका कंप्लीट हो जाता है। उसके बाद आपको इसमें कुछ नहीं करना है, आपका जो है ये ऑटोमेटिक जो है प्रोसेसिंग होके आपका ये कंप्लीट हो जाएगा। अगर यदि किसी प्रकार का आपका रॉन्ग इन्फॉर्मेशन है तो आपको फिर से उसको फिर से आपको जो है रिवाइज रिटर्न आपको फिल करना होगा। और अगर यदि आपका सारा डिटेल्स सही है, आपका इनकम सही है, ए टी सी का आप सही डिटेल्स भरे हुए हैं, तो आपका ये जो है प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगा। देख सकते हैं यहाँ जो है कंफर्म सबमिशन ऑफ रिटर्न, तो ये जैसे ही सबमिट कर देते हैं उसके बाद आप एडिट नहीं कर सकते हैं। और अगर यदि आपको लग रहा है कि अभी भी मेरा कुछ मिस्टेक हो गया है तो यहाँ कैंसिल करके आप फिर से जाके एडिट कर सकते हैं। यहाँ सबमिट कर देने के बाद आपका यहाँ एडिट नहीं होगा, आपका ये सबमिट हो जाएगा रिटर्न। और ये जो है देखिए, you have successfully filed and verify your return, तो ये मेरा जो है ये प्रोसेस कंप्लीट हो चुका है ITR 1 का। तो अभी हम ITR 1 असेसमेंट ईयर 21-22 का हम आपको ये आपको बताए, इसी प्रकार से आप इसको फिल कर सकते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं डाउनलोड रिसिप्ट है, तो इसमें आप डाउनलोड करके इसको सेव रख सकते हैं। ये आपका प्रूफ होता है, कहीं पर अगर यदि आप देना चाहते हैं तो इसका प्रिंट करके आप उसको दे सकते हैं। ये इनकम प्रूफ हो जाता है, जो आपका एक्नॉलेजमेंट मिलता है वो आपका इनकम प्रूफ हो जाता है। इसको आप कहीं भी शो कर सकते हैं, इसको आपको भविष्य में इसको रेफरेंस के लिए आप इसको प्रिंट करके रख सकते हैं। तो यही कंप्लीट प्रोसेस है, इस प्रकार से कर सकते हैं आप इजीली से खुद से इसको ITR 1 को फिल कर सकते हैं। यही कंप्लीट प्रोसेस है। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद, और इसी प्रकार का वीडियो देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। धन्यवाद।